पती, राष्ट सेवा और मानवता के लिए सदे सम्वेदन सील और समर्पित व्यक्तित्व के धनी स्रीमान रतन टाटा अब हमारे बीच नहीं रहे स्वर्गी रतन टाटा का जीवन अपने आपने एक पूरे विश्वद्याले के समान है जिन्हों ने जीवन में बड़े सपने देखे और सपने नी देखे उनको पूरा करके भी दिखाए और सम्वेदन सीलता तो ऐसी के मोटर साइकल पे तीन चार बच्चों के साथ जाते वे दिखती को देखते हैं हमारे बीच में सिजाना आईए पूरे भारत के लिए भारत तो क्या हमारे अपने महमान के चलता हूं कि जिस पकार से उनकी सक्षियत है कि सभी लोगों के लिए बहुत बड़ा दुखत छण हैं हमारे बीच में स्वर्गी दातन नटन नहीं रहें वो जीवन के सब छेतों में जहां जीए उनने अपनी एक छाप छोड़ी है एक पहचान बनाई दिए बावों महाकाल से काम ना करता हूं उनको अपने चड़णों स्थान दिए ओम सांथी से इस्वश्वी प्रधान मंत्री स्रीमा नरेन मोदी जी का इज आफ लिविंग के माद्यम से प्रदेश सरकार जनता की बहतरी के लिए सुगमता के लिए सरलता के लिए और करफ सन्फरी व्यवस्था के लिए मानी मोदी जी का सदेवागरह रहता आया है मुझे इस बात की प्रसंदता के मदब्रे सरकार ने आज एक नया कदम बढ़ाया वो है संपधा 2 अर्थात प्रोदेश के नागरिकों को इपंजिन M.E. स्काम्पिंग के नभीन पनाली पार्ट 2 के माध्यन से हमने एक बड़ी सोगा देने का आज फैसला किया है और उसको आज लागू करने जा रहा है ये जन्ता के लिए जो नागरिक जहां भी रहेगा वो घर से अपनी प्रापर्टी को बेच सकेगा उसकी रिजिस्ट्री कर सकेगा और ये रिजिस्ट्री पेपरल इस तरीके से होगी जो हम अगर किसी इस्थान पे बेटे मालो में हुपाल में बेटा हूँ और मैं अपनी प्रापर्टी उज्जियन की सेल करना चाहता हूँ तो मैं मुझे इस विवस्टा से यहां से जोड़ा जाएगा मैं भारत के किसी भी कोने से हूँ तो महां से जोड़ा जा सकेगा और भारत के अलावा भी किसी और भी राज्य से राश्टर से हूँगा अर्था विदेश से भी हूँगा तो मुझे इस सुविदा का लाब मिलेगा यह वो चीज है जिस आज के बलबुते पर हम अपने अधिकार की रक्षा करेंगे अपनी प्रापरटी की रक्षा भी करेंगे और आवा गमन का फालतू का लगने वाला समय भी बचेगा और कई समय जो रिष्टी के समय कई आरोप लगते हैं उना आरोपों से भी मुक्ती मिलेगी और स्टांपिंग के माध्यम से जो इस स्टांपिंग की ववस्था है उसको और सुद्रड करते वे समूची पंजन की प्रक्रिया बहुत सरल की जा रही है यह कितनी बड़ी सोगात है एक तरह से पूरे देश के अंदर मध्यम से एकमात राज्जी है जो इस तरह के नवाचार में लगाता रहा अगर नहीं भूमी का निभारा है आपकी जानकरी के लिए बता दूँ आज से कुछ समय कुछ महां पहले हमने एक व्वस्था लागू की थी के रजिस्टी कराएंगे और नामंतरन कराने के लिए पटवारी के घर जाने की जरुबत में जिसके नाम की प्रापर्टी अगर वो सेल करता तो नामंतरन पटवारी तहसील में अपने आप राजसरिकार्ट में होगा यह उससे बड़ा कदम है अगर आप यह वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर यह वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें